जारकन लोगसबा की 14 सीतों में से 13 सीत बीजिपी चुनाव लर रही है वही एक सीत आरुसु को दिया गया था अपने कार्याले में सुदेश महतों ने आज प्रेश को संबोधीत करते हुए कहा कि गिरिदी लोगसबा छेतर से हमारे प्रत्यासी चंदर प्रकास चौड़ी होंगे सुदेश महतों ने कहा कि 2019 में मोडी जी के में प्रेटू में चुनाव लरा जाएगा और फिर से प्रधान मंतरी पड़ के रूप में मोडी जी को ही चुन कर लाया जाएगा यह पुर्ण विश्वास है जार्खन की चौड़ा लोगसबसीद पर NDA की जीत होगी आज सुप और BJP के सभी कारे करता मिलकर चंदर प्रकास चौड़ी को गिरिदी संसदिये छेतर से सांसद बनाने का काम करेगी इस पर जल संसाधन मंत्री चंदर प्रकास चौड़ी ने कहा की गिरिदी संसदिये छेतर से मुझे उमिदवार बनाया गया है इसके लिए पाती का अभार व्यत्त करता हूँ और उनके आसा पर उतरने की कोसिस करूँगा गिरिदी के जन्ता आजसू के पक्ष में मद्दान जरूर करेगी और फिर से सरकार बनाने में आजसू पार्टी सहियोग करेगी कि अपनी ओर से पाकी एंज़े दिनमारी मुझे दी है तो मैं पूरा परियास करूँगा कि बिलिदी लोग सवाच्छेत्र में पाकी के अमिदवार के रूप में विज़े राफ करूँ और जर्कन के प्रफेक्ष्य में इन दिशनों को जो आज तक राश्की पड़ल पर हम लोग नहीं रख पायाते हैं और जर्कन के लोगों को काफी उमीदे भी है ति जर्कन के वर्मा जो राश्क पड़ल पर रखने का मुझे अवसर कि रेगा प्रफेक्ष्य शुत्य वर्फों कि निश्की में वारे को रखाएं और इस संकल पत्र को प्रफारी आदवियां हमारे उन्पूब शांसात और ब जर्कन के वसक में बिखे से जर्कन के